खवर परताल विच तोड़ा स्वागत है मैं हां विजे मौरिया खवर परताल विच असिया जो ना खवराते चर्चा करांगे जिडियां सुर्खिया रही है ने आज दी जिडि सब तो बड़ी खवर रही और वदा कि वीडियो भी वारल होया जी दे विच राजपुरादो का कांगरसी विदायक हरदयाल सिंग कंबोज जड़े की पंजाब सरकार दी बियूरो करसी ते नराज ने और उना दी इस नराजगी नो कैप्टर अमरिंदर सिंग दे खलाब भी नराजगी दे तोर दे दिख्या जा रहा है अज उना दे बेटे निरपे सिंग जो की यूथ का ठंदी चोना हो जा रही है ओदे विच ओ इलेक्शन भी लड़न जा रहे है ओ उना दी एक फोटो नवजोद कौर्स सिद्धू जो की क्रिकेटर थे मले कॉंगरसी और MPV कई बार रह चुके ने नवजोद सिद्धू जी ओना दी वाइफ दिनाल एक फोटो वाइरल होया एक फोटो वाइरल क्यों हुई एदे की माइने ने इस्ते ऐसी चर्चा करांगे यह दे विच सबतों पहला मैं इस दसरा चाहूंगा एक फोटो इसली इसली चर्चा दे विच है क्योंकि नवजोद कौर सिद्धू जो की राजपुरा दे विदायक ने हर्दयाल सिंग कंबोज और उस दुरार एक फोटो जड़ी है निर्बे सिंग और नवजोद को और सिद्धू दी फोटो खिच के वाइरल हुई है एक चर्चा दा विशहर आई आज सबतों पहला मैं तो नहीं कालता है कि जड़े हर्दयाल सिंग कंबोज ने हाल दे विची की प्रेस कॉन्फरेंस किती सी जीदे चुना ने पंजाब दी जड़ी बिरोक्रेसी है ओ देते कई इलजाम लाए सीगे कि ओ नोकरशाही जड़ी है कम नहीं करी ठीक तरा होना दे ज जिना ने एक तरह दे बगावत करती सीगी सरकार तो नराजगी जाहरी किती सी उक चर्चा दा विचे बन गी है सारे राजनितिक गलेयरे चे हर्दयाल सिंग कंबोज ने भी प्रेस कंफरेंस करके सरकार दी कारवाई तो नाखुशी जिताई सीगी उस तो बाद अचानक जिदों नवजोद का और सिद्धू कांगरसी विदायक के जिड़े की पटेयाला देही ने उनने जिदों मिल देते जाहिर है कि ये गल चर्चा होनी ही सी पॉलिटिक से क्या भी जान दा जे गल निकली है ता ओ दूर तक सुनाई दिन दी है तो आज दूर तक सुनाई दी क्योंकि नवजोद का और सिद्धू जदो इना दे निर्बै सिंग हना ने नाल फोटो खिच के जड़ा फोटो वाइरल किता ओदी पॉलिटिकल तोरते खबर भी सी और ओचर्चादा विशे भी रही असी गल करांगे नवजोद का और सिद्धू दी उनने फोटो जड़ी ह है वो मिले क्यों मिले और उस तो बाद फोटो क्यों वाइरल होया एदे पिछे जड़ी परताल है तो हमाद सुंगा सब तो बड़ा एक कारने दिछ ए है कि नवजोद का और सिद्धू और नवजोद सिंग सिद्धू हाल दे विच जड़ा पाकिस्तान दे जड़ा करतार प बन गे ने सिख संगत दे विच उनना दा काफी प्यार बद गया है सिख संगत उनना हतों थे ले रही है और एजड़ा लंगा खुलिया उनना क्रेडिट भी गया है इस कार के कई जड़े उनना दे तुरविरोदी पॉलिटीशन्स ने ओ एक्तिना दी राजनितिक इर्शा दोश्वी जड़ी होंदी है उनना इस समय काफी टकरावी बने है खुद कैप्टन अमिदर सिंग ने उनना दे पाकिस्तान जदो उत्थे गए और दोस्ती जड़ी अमरान खानलनों ने किती सी और उनना ने काफी तरीफ किती उनना दे बारे भी इतराज जता है सी और हाल नाल एक डिप्लोमेसिक सी गुगली सी और ओ पारत नों एक बहुत बटा जखम देन दी गल किती सी उनना ने ए बयान तो बाद काफी ज़े अरोशना भी ही और जदो करतार पूर कॉरिडर साब खुले आ सीगा उस समय कैप्टन अमिदर सिंग ने एक बयान भी दिता सी भी पाकिस्तान दी नियते उनानों संदेय है वी एदा कोई किसी तरीके नाल गलत अर्थ भी हो सदा एक पास सेवना दी आयसा ही सक्रिया गी है इस तरह इस चीजानों साननों देखना भी चाहिदा है और उनना ने नव्जोद सिद्धू नों एक सला दिती सी कि ओ एकदम लेकिन जड़े रेलवे मिनिस्टर ने एक बयान देता जड़ा दो दिना तो चर्चा चाहिए उस तो बाद कैप्टर अमदर सिंग दी गल सही होगी कि वही पाकिस्तान दी नियत चे जरूस कोई ने कोई खोट आगा कि ओदे दे उना दी मिनिस्टर जड़े दा बयान दें च्योंकि एक मिनिस्टर दा बयान है एक पूरी सरकार दा बयान नहीं है ओदे वाले भी सानू देखना चाहिए है क्योंकि ओने जो गल किती है उत्थे दे पुलिटिकल माइने ने और जे आप पारत और पाकिस्तान दी गल करिये तक करतार पुरु साब जड़ा कॉरीडर है या उत्यदा गुर्दवारा साब है पंजाब और पूरे साठी देश ली एक बड़ा एहम स्थान है साठी संकत तो थे मत्था टिक कर जादी वी एद्दा नहीं होवे एक बंदे दे गलत बयान नाल पूरी सरकार नों कटगरेज खड़ा करके असी साठी विच यानि कि वदे ऐस तरह दी गाल नहीं होनी चाहिए दी लेकिन एना सारे मुद्ध्यान नों देख दे हुए जड़े की कैप्टन साब ने ओ जुरूर ओ सिद्दू ते अपनी जन्नों कहन दे है कि एक तरह नाल अपनी गाल नों सच करना करार देना चांदे ओ दुसना चांदे कि दि कैप्टन अंदर सिंग तरह दसना चंदे की सियासच मैं सिद्दू तो वड़ा है और जो मैं आख्या सीगा जो किया सी पाकिस्तान दे बारे ओ किते ने किते सही किया सीगा और हुए जिया पागल करिए इना सारे विशया तो बाद और जो कैप्टन साब दे बयान आए उस को जी कैप्टन अंदर सिंग अगर मुखमत्री सीगे और एक पराने तजर्वेकार पॉलिटीशन है तो वह कितने किते सही है सिद्दू नों ज्यादा जोस्च ना आके सारा कुछ सिस्टेमेटिकली चलाना चाहिए यारी ने बहुन चंगी गाला है और गुरुआं दे लां यही गल कैप्टन साब ने कीसी से दोबारे और कितने किते उस रेलवे मंत्री दे बयान तो बादे गल सही भी लग दी है लेकिन इना सारे नों कितने किते इस बयान बाजी नों थले कर ले और जिस तरह कैप्टन साब दे खलाब बगावत वदी है उसनों देख दे हुए कि ने किते इस तरह ए मार्किट चे मैसेज जा रहा है राजनेती गल्यारे चे मैसेज जा रहा है कि देखो जी नवजोत को और सिद्धू हुन हर दयार कंबोज फैमिली ना मिली है क्योंकि जड़े नराज गोट सी लगातार एक पासे होंदे जा रहे है जिमें चार एमेलेज हु होगी है कि देखो जी किते जबें महारास्ते विछ बीजेभी और सिफ से ना गटबं दा जिद्रार पर ही ते राश्टे कंगरल्स पार्टी कंगल्स ते से सिफ से ना दी सरकार बन गी किते ने किते जड़ा प्लूप राजनितिक लोग ने इस सीदा जड़ेорот केंदे हैं कि जड़ी सेंद मारी हुंदी है पार्टियां दे विच ओदा फैदा लेन ले भी लाला इतने हूं जिवे हाल दे विच है आप पार्टि दे अमन रोड़ा ने विक्या कि जड़े नराज लोग ने या होर जड़े कई कैप्टन साब दे सत्ताच नहीं रहना चानते हैं कुछ इस तरह तजवीज उनना ने पेश किती है चाहे ओ अपनी सी हलाकि आप पार्टि वालों बयान नहीं आया उनना दा व्यक्तिगत बयान सेगा और एदे बारे हलाकि उनना ने यह नहीं क्लियर किता है कि पार्टि दा स् है नवजोद सिंग सिद्धू दा तड़ा जक्र साब दा तड़ा परताब सिंग बाजवे दा तड़ा होर जड़े अपने बठिंडा तो जड़े एमपी दा चुनाव लड़ चुके है राजा वडिंग इस तरह कुछ लोग कई मैले से इस ता पिछे दिखन चाहा है कि ओ ए बेटे दी जड़ी पोस्ट है नवजोद को और सिद्धू दी जड़ी पोस्ट वाइरल होई है उसनों देख दे हुए ए लग रहा है कि किते ने किते अंदरी अंदरी कोई ऐसी गलत नहीं चल ली कि जड़े नराज लोग नो नो एक पासे किता जावे ए जड़ा नराज लो पर फिर भी राजनिती स्थिर्था नो बनाय रखनली कैप्टन साब भी लगगे होंगे कि जड़े नराज ने मतलब मनाया जावे किसी तरीके नहीं जड़ी नराजगी वदन मा दिती जावे और जड़ा विपक्षी गोटा है पार्टी दे अंदरी हर तरह हर पार्टी जी क कर रहे हैं मैं यह नहीं कह रहा है वो कर रहे हैं पर फिर फो की गला लगल लग लग पेंदी है राजनिती वेच हर गल दा मायने देखे जाए है और अगर इस तरह दी कोई गल है ता एवी गल समझी जा रही है कि नराज गूटे कि पासी होके होन नहीं तक कल जड़ों तो यानि कि ओ सीम बनेगा और ओ अगे सरकार दा मुखिया बन जाएगा ता एजडी राजनिती चल लिए है कितने किते आपने जिन्हों केंदे कि एक गुट वड़ा करन दी गल चल लिए है कितने किते आनले टैमली या फिलहाल है सरकार दे लगबग डेड़ पोने दो साल पहे ने उन्दे विच कोई ऐसरा दी कोई गल आजे क्योंकि कॉंग्रेसी पीच गल भी चल लिए है कि राजस्तान और मद्विपरदेश दे विच ओथे जड़े सीम ने शायद उना नो बदले आ जा सकता है और इस सदारते कई जड़े कॉंग्रेसी गुट दे लीडर ने हो भी चांदे होने कि कैप्टन साब अगर हट दे है ता जो सिंग से दुन लिया ये ता उना नो हम हमा के सीम ना ये ता एजड़ी सीम दी पोस्ट है या कहलो कुरसी है बड़ी एहम होंदी है स्टेट दा मुखिया होंदा है सीम ता इस दे नजरियन आल हर कोई जड़ा पा जाहिर होंदा है कि पार्टी दे विचे सब कुछ ठीक नहीं है पार्टी नो ठीक करन दी लोड़ा है एदली चाहिए सोनीर जाखड पंजाब प्रदेश कॉंगरस देज़े पध्यक्ष ने या सीम कैप्टन मिंदर सिंग नो ही अगे आना पेड़ना है कि तड़े बंदी न को ते एदा ही पंजाब चे कोरी दुबारा स्थिती दा सामना कैप्टन नो ना करना पवे असी ता एही चामागे पर फिलहाल राजनिती और राजनिती के लोका नौम राजनिती करनी पेंदी है ए उना दे फ्यूचर दा सवाल होंदा है ए दे विच नवजोद सिद्धू क कि ने काम यह हम दे है ते कैप्टन अंदर सिंग अपनी सरकार और सत्ता और मुख्या कद तक बने रंदे है ए ता आनाला वक्त दिसेगा लेकिन ए जरूर है कि कॉंगरस दे विच सब कुछ ठीक ने चल लिया खबर परताल विच आज इना ही फिलहाल असी कल फिर नवी खब दो तान वाग